आज की कक्षा में हम वर्ग सात के गणित के प्रश्नावली तीन दशमलव दो को हल करेंगे। यह दशमलव पाठ से है। प्रश्न नंबर एक, यह प्रश्न है निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ आठ प्रश्न हैं, मैं इसमें से कोई एक प्रश्न हल करूँगा, बाकी आपको हल करना है खुद से। तो मैं ये आठवां नंबर प्रश्न लेता हूँ। तो ये आठवां नंबर प्रश्न है, ये, आ, ये आठवां नंबर प्रश्न ये है पैंसठ दशमलव शून्य दो गुना नौ, ये दशमलव का गुना है। तो दशमलव के गुना में आ, सबसे पहले हम इस दशमलव पर ध्यान नहीं देते हुए हम इसे जैसे पहले गुना करते थे वैसे ही गुना करेंगे। अभी ये दशमलव अभी हम भूल जाएंगे। तो नौ से हम इसे गुना करते हैं, नौ दूनी अट्ठारह का आठ, इसके बाद हासिल रह गया एक, नौ से शून्य में गुना किए शून्य आया और एक हुआ, तो ये हो गया हमारा एक, आ, थोड़ा सा साफ से, हाँ ये एक हो गया। चलिए आप सीधा लिखिएगा। अब नौ पचे पैंतालीस का पाँच, हाथ में रहा चार, नौ छक चौवन और चार अंठावन हो गया ये। अब हम दशमलव पर ध्यान देते हैं। यहां देख रहे हैं दशमलव के बाद कितने अंक हैं, दो अंक हैं, एक दो। तो अब जो गुणनफल हमारा आया इसमें हम दाहिनी ओर से दो अंक गिनते हैं, एक दो, और यहां पर दशमलव बैठा देते हैं। सारे प्रश्नों में हम ऐसा ही करेंगे, है ना। आ, जितने दशमलव के बाद जितने अंक होंगे उतने ही अंक हम इधर से बाईं ओर जाकर, दाहिने से बाईं ओर जाकर दशमलव बैठा देंगे। अब है प्रश्न नंबर दो। ये प्रश्न नंबर दो है, एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई 6.5 सेंटीमीटर और चौड़ाई 4.2 सेंटीमीटर है। तो हमें क्षेत्रफल निकालना है। हम लोग जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है। यह होता है लंबाई गुने चौड़ाई। तो आइए हम इसे हल करते हैं। आ, सबसे पहले जो दिया है इसे लिखेंगे, आयत की लंबाई।
आयत की लंबाई ये होगी जो दिया हुआ है छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और आयत की चौड़ाई ये दी हुई है हमारी चार दशमलव दो सेंटीमीटर। तो आयत का क्षेत्रफल, तो ये फॉर्मूला होता है हमारा लंबाई गुना चौड़ाई। लंबाई हमारा दिया हुआ है सिक्स दशमलव पाँच और चौड़ाई है चार दशमलव दो। अब हम पैंसठ को बयालीस से गुना करेंगे, दशमलव पर अभी ध्यान नहीं देंगे। आइए इधर गुना करते हैं रफ में, आप भी कीजिए। पैंसठ गुना बयालीस, दो पच्चे दस का शून्य, हाथ में रहा एक, दो छक दो छक बारह और एक हासिल था, ये हो गया तेरह, चार पच्चे बीस का शून्य और हाथ में रहा दो, चार छक चौबीस और दो छब्बीस। तो ये हमारा जोड़ते हैं शून्य तीन छः एक सात और ये दो, तो ये हमारा गुना आ गया है, गुणनफल हो गया है दो सात तीन शून्य, यानी दो हजार सात सौ तीन आया है। अब हम दशमलव देखते हैं, तो इस संख्या में सिक्स दशमलव पाँच है, यानी दशमलव के बाद दाहिनी ओर एक अंक है और यहाँ भी दाहिनी ओर एक अंक है, तो एक और एक हो गए दो। अब जो गुणनफल आया है इसमें हम दाहिनी ओर से दो अंक गिनेंगे, एक दो, और ये दशमलव बैठा देंगे। तो ये हमारा क्षेत्रफल आ गया और इसकी इकाई भी लिख देंगे वर्ग सेंटीमीटर।
प्रश्न संख्या तीन, यह प्रश्न है, एक वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसकी एक भुजा की माप तीन दशमलव छह सेंटीमीटर है। आइए इसे हल करते हैं। आ, सबसे पहले जो दी हुई है उसे लिखते हैं, वर्ग की भुजा ये दी हुई है बराबर तीन दशमलव छह सेंटीमीटर और वर्ग की परिमाप इसका हमारा फॉर्मूला होता है, आप जानते हैं, चार गुने भुजा। तो ये हो जाएगा चार गुना और भुजा कितना है, तीन दशमलव छह। तो अभी हम दशमलव पर ध्यान नहीं देंगे, बगैर दशमलव पर ध्यान दिए हम चार को छत्तीस से गुना करेंगे। तो अभी कीजिए तो ये गुना आ जाएगा एक सौ चौवालीस। अब हम दशमलव देखते हैं कि यहाँ दशमलव के बाद कितने अंक हैं। दशमलव के बाद एक अंक है, इसलिए हम यहाँ एक सौ चौवालीस में इधर से दाहिनी ओर से एक अंक गिनते हुए बाईं ओर आते हैं और दशमलव यहाँ बैठा देते हैं और इसकी इकाई है सेंटीमीटर। ये हो गया हमारा प्रश्न तीन। अब प्रश्न नंबर चार देखिए, आ, इसमें निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ आठ प्रश्न है, तो पहले में दस से गुना है, फिर सौ में, फिर सौ में, फिर दस से, फिर सौ में, फिर दस से गुना है, फिर सौ से, फिर सौ से। तो इस तरह का गुना कैसे होता है, मैं दो प्रश्न लूंगा। एक प्रश्न नंबर एक लेता हूं, तो ये है पांच दशमलव सात गुना दस। आ, बहुत आसान है, मुंह जवानी है, अरे कुछ इसमें ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। हम देखते हैं ये गुना हमको जो करना है, इसमें शून्य कितना है, एक शून्य है, एक के बाद एक शून्य है। तो हम क्या करेंगे, ये जो दशमलव है इसको एक अंक दाहिनी ओर ले जाते हैं, तो ये आ जाएगा संतावन के बाद, और इसके बाद क्या फिर कुछ नहीं है तो शून्य शून्य। तो ये दशमलव और शून्य शून्य लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये हमारा आ गया कितना, संतावन। पांच दशमलव सात को हमने दस से गुना किया तो आ गया संतावन। अब एक मैं ले रहा हूं आठवां नंबर सवाल, एक दो आठवां नंबर, यहां है शून्य दशमलव आठ गुना एक सौ। फिर यहां हम देख रहे हैं कि शून्य कितने हैं, एक के बाद शून्य है दो, तो इस दशमलव को हम दो अंक दाहिनी ओर लाएंगे, तो एक अंक तो हो गया आठ, अब और तो अंक नहीं है, तो हम इसके लिए क्या बैठाएंगे, एक शून्य बैठा देंगे। ये हमारा आ गया दशमलव आठ गुने एक सौ। प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं आठ प्रश्न हैं और यहाँ दशमलव वाले संख्या का गुना दशमलव वाले संख्या से है। तो इसमें मैं पहला प्रश्न ले रहा हूं, ये पहला वाला तीन दशमलव नौ गुना शून्य दशमलव तीन।
तो दशमलव वाले गुना में सिर्फ ध्यान रखना है कि अभी आ, सबसे पहले हम दशमलव को छोड़ देते हैं और ऐसे ही जैसे गुना करते थे वैसे गुना करेंगे, यानी इसे हम उनचालीस मान लेंगे और ये तीन, तो तीन से उनचालीस का हम गुना करते हैं, तीन नंबर सत्ताईस का आ गया आ, सात और हाथ में रहा दो, तीन तेई नौ और दो ग्यारह, ये हो गया एक सौ सत्रह। अब हम दशमलव देखते हैं, तो पहली संख्या में दशमलव क्या है, दशमलव के बाद एक अंक है और यहां भी दशमलव के बाद एक अंक है, तो एक और एक हो गया दो। अब दाहिनी ओर से हम दो अंक गिनकर दशमलव लगाते हैं, तो एक दो, ये दशमलव यहां हो जाएगा, तो ये हो गया एक दशमलव एक सात। एक और प्रश्न मैं लेता हूं, प्रश्न नंबर फोर, पांच का चौथा, तो ये है एक सौ दशमलव शून्य एक गुना शून्य दशमलव एक। जैसा कि पहले वाले प्रश्न में हमने किया था, अभी दशमलव पर ध्यान नहीं देंगे और सीधे गुना करेंगे। तो एक से ये दशमलव एक हम नहीं, अभी एक इससे मान लेंगे, तो एक से किसी भी संख्या को गुना करते हैं तो वही रह जाती है, तो ये हो जाएगी हमारा एक शून्य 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 एक। अब हम दशमलव देखते हैं कि दशमलव के बाद दाहिनी ओर कितने अंक हैं, तो यहां है एक दो और यहां है एक, तो ये दो और एक हो गए तीन। अब दाहिनी ओर से हम बाईं ओर आएंगे तीन अंक, दो और एक तीन था ना, तो तीन अंक गिनेंगे, एक दो तीन, और ये दशमलव यहां डाल देंगे, तो ये अब हो गया, इसे पढ़ेंगे दस दशमलव शून्य शून्य एक। गौर करेंगे कि दशमलव वाले सारे गुना में हम ऐसा ही करेंगे, पहले बिना दशमलव के गुना कर लेंगे और उसके बाद दशमलव के बाद कितने अंक हैं उसे जोड़कर फिर हम जो गुणनफल आया है उसमें दाहिनी ओर से उतने अंक गिनकर दशमलव लगा देंगे।
प्रश्न संख्या छह, इस प्रश्न में है कि एक कार प्रति लीटर पेट्रोल में पंद्रह दशमलव पाँच शून्य किलोमीटर दूरी तय करती है। बारह दशमलव पाँच लीटर पेट्रोल में यह कार कितनी दूरी तय करेगी? आइए इसे हल करते हैं। कार द्वारा एक लीटर पेट्रोल में तय की गई दूरी, तो ये है पंद्रह दशमलव पाँच शून्य किलोमीटर। तो बारह दशमलव पाँच लीटर पेट्रोल में तय की गई दूरी, तो ये दूरी होगी, गुना हो जाएगी पंद्रह दशमलव पाँच शून्य और गुना बारह दशमलव पाँच शून्य, बारह दशमलव पाँच सॉरी। तो जब आप इसे गुना करेंगे, स्वयं से गुना करें, आ, पहले हम क्या करेंगे कि दशमलव पर ध्यान नहीं देंगे, बगैर दशमलव पर ध्यान दिए हम इन्हें गुना, गुना करेंगे। अर्थात इसे हम मान लेंगे एक हज़ार पाँच सौ पचास और इसे मान लेंगे एक सौ पच्चीस। तो आप गुना करके देखेंगे, ये आ जाएगा एक नौ तीन सात पाँच शून्य। अब हम दशमलव पर ध्यान देते हैं। पहले बगैर दशमलव पर ध्यान दिए हमने गुना कर लिया, अब हम दशमलव पर ध्यान देते हैं। तो पहली वाली जो संख्या है यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है और यहाँ दशमलव के बाद एक अंक है, तो दो और एक हुए तीन। तो अब इस गुणनफल में हम दाहिनी ओर से तीन अंक गिनते हैं, एक दो तीन, और यहाँ दशमलव लगा देते हैं। ये आ, हमारा हो गया किलोमीटर। एक एक चीज़ और हम ध्यान देंगे, दशमलव के बाद अंत में अगर शून्य है तो इसका कोई महत्व नहीं होता है, तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं एक सौ तिरानवे दशमलव सात पाँच किलोमीटर। अब सातवां नंबर प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात। यहाँ है एक मीटर कपड़े का मूल्य पच्चीस दशमलव पाँच शून्य है रुपया है, आ, तो बारह दशमलव सात पाँच मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कीजिए। चलिए इसी तरह से इसे भी हल करेंगे। एक मीटर कपड़े का मूल्य, तो ये है सॉरी ये है पच्चीस दशमलव पाँच शून्य रुपये। तो हमें निकालना है कितना? बारह दशमलव सात पाँच मीटर कपड़े का मूल्य। तो ये गुना हो जाएगा, पच्चीस दशमलव पाँच शून्य को गुना कर देंगे हम बारह दशमलव सात पाँच। तो अभी तक पहले हमने जैसा किया था ठीक उसी तरह से दशमलव को हम भूल जाएंगे और सीधे इसे गुना करेंगे। आप स्वयं से गुना करेंगे आ, तो ये आएगा तीन दो पाँच एक दो पाँच शून्य। अब हम दशमलव के देखते हैं तो दशमलव के बाद यहाँ दो अंक हैं और यहाँ भी दशमलव के बाद यानी दाहिनी ओर दो अंक हैं, तो दो और दो हो गए चार। तो अब इधर हम दाहिनी ओर से बाईं ओर जाते हुए चार अंक गिनेंगे, तो एक दो तीन चार और यहाँ पर दशमलव बैठा देंगे। तो ये आ, आ, इतने रुपए हो गए तीन सौ पच्चीस दशमलव एक दो पाँच शून्य। तो ये हम देख रहे हैं कि दशमलव के बाद आ, जो ये आ रहा है दशमलव एक दो पाँच, तो ये पैसा होगा, कितना पैसा हो जाएगा? साढ़े बारह पैसा। लेकिन परंपरा के अनुसार हम लोग पचास पैसे से कम की गिनती नहीं करते हैं, उसे छोड़ देते हैं। तो ये हमारा वास्तव में हमें देने पड़ेंगे तीन सौ पच्चीस रुपये।